अब हम घूर्णी गति के लिए कार्य का सूत्र देखते हैं। हम जानते हैं कार्य बराबर होता है बल इंटू विस्थापन। यदि हम रेखीय गति की बात करें तो हम वहां पर लिखते हैं कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन। लेकिन जब हम घूर्णी गति की बात करेंगे तो यहाँ पे कार्य बराबर होगा बल आघूर्ण इंटू कोणीय विस्थापन। बल के जगह हम बल आघूर्ण लिखेंगे और विस्थापन के जगह कोणीय विस्थापन। तो इस प्रकार घूर्णी गति में कार्य का सूत्र हो जाता है W बराबर टाउ इंटू थीटा, जहां टाउ बल आघूर्ण है और थीटा कोणीय विस्थापन। अब घूर्णी गति में हमें शक्ति ज्ञात करना हो तो हम जानते हैं शक्ति बराबर कार्य करने की दर होती है। तो जो कार्य हमने ज्ञात किया है उसे यदि मैं समय से भाग दे दूं तो वो कार्य करने की दर को बताएगा, यानी कि घूर्णी गति में शक्ति को दर्शाता है। तो शक्ति बराबर हो जाएगा W अपॉन टी, और दोनों पक्षों में यदि मैं टी से भाग दूं तो यहाँ पर हो जाएगा tau into theta upon T, और W अपॉन टी होता है शक्ति, तो मैं इसे लिखूंगी P, और ये हो जाएगा tau into theta upon T. Theta upon T यानी कि कोणीय विस्थापन अपॉन समय। जब हम विस्थापन अपॉन समय लिखते हैं रेखीय गति में तो वो रेखीय गति में वेग को दर्शाता है। यदि हम कोणीय विस्थापन अपॉन समय लिखते हैं तो वो घूर्णी गति में कोणीय वेग को दर्शाएगा, और कोणीय वेग को हम ओमेगा से दर्शाते हैं। तो इस प्रकार P बराबर होगा टाउ इंटू ओमेगा। यहाँ पर टाउ यानी कि बल आघूर्ण एक सदिश राशि है और कोणीय वेग ये भी सदिश राशि है, पर शक्ति अदिश राशि है। तो इन दोनों सदिश राशियों के बीच में डॉट प्रोडक्ट होगा, यानी कि अदिश गुणन। तो हम लिखेंगे P बराबर टाउ डॉट ओमेगा, और ये फॉर्मूला है घूर्णी गति में शक्ति का। अब हम घूर्णीय गति में कोणीय संवेग का सूत्र ज्ञात करेंगे। कोणीय संवेग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और कोणीय संवेग से जुड़े हुए कई उदाहरण कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। इससे जुड़े हुए न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं, चाहे आप मेडिकल की तैयारी कर रहे हो चाहे इंजीनियरिंग की तैयारी। तो हम इस कोणीय संवेग को स्टेप बाय स्टेप इसका भौतिक अर्थ देखेंगे, इसका सूत्र देखेंगे और इसका ज्यामितीय अर्थ भी देखेंगे, और इससे जुड़े हुए हम एक एक्टिविटी भी करेंगे जिससे कि हम कोणीय संवेग को आसानी से समझ सकें। जिस प्रकार बल आघूर्ण किसी भी घूर्णन अक्ष के परितः बल का आघूर्ण बताता है, यानी कि उस घूर्णी गति करते हुए वस्तु के घूर्णन प्रभाव को दर्शाता है, उसी प्रकार कोणीय संवेग रेखीय संवेग का किसी भी घूर्णन अक्ष के परितः आघूर्ण को दर्शाता है, यानी कि उस वस्तु की घूर्णी गति को दर्शाता है। और इसीलिए हम कोणीय संवेग का सूत्र लिखें तो वो रेखीय संवेग का घूर्णन अक्ष के परितः आघूर्ण नहीं होगा। तो इस प्रकार कोणीय संवेग बराबर रेखीय संवेग इंटू घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी होती है। मान लीजिए हमने यहाँ पर एक कण लिया है जिसका द्रव्यमान m है और घूर्णन अक्ष से इसकी दूरी r है। ये कण v वेग से, v यहाँ पर रेखीय वेग है, v वेग से इस घूर्णन अक्ष के परितः गति कर रहा है। तो कोणीय संवेग बराबर होगा रेखीय संवेग इंटू घूर्णन अक्ष के से लंबवत दूरी। तो रेखीय संवेग का सूत्र हम लिखेंगे m इंटू we और इस अक्ष से लंबवत दूरी मान लीजिए r है तो हम r लिखेंगे। तो इस प्रकार कोणीय संवेग बराबर होगा m we are. कोणीय संवेग को हम L से दर्शाते हैं। L इंग्लिश के कैपिटल लेटर अल्फ़ाबेट L के द्वारा दर्शाया जाएगा। और इसका मात्रक हम देखें तो मास का यानी कि द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी, वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड और दूरी का मात्रक होता है मीटर। तो कोणीय संवेग का मात्रक होगा केजी मीटर स्क्वायर प्रति सेकंड। और इसका विमीय सूत्र देखें तो केजी के लिए हम m लिखेंगे मास, मीटर के लिए यानी कि दूरी के लिए एल स्क्वायर और समय के लिए टी, तो ये हो जाएगा टी माइनस वन। तो इस प्रकार कोणीय संवेग का विमीय सूत्र m L square T minus one होता है। अब इस कोणीय संवेग को सदिश रूप में किस प्रकार लिखा जाएगा? बच्चों मैंने बोला ये कोणीय संवेग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो हमने अभी इसका सूत्र अदिश रूप में देखा। अब ये सदिश रूप में किस प्रकार लिखा जाएगा ये देखते हैं। इसके लिए हम एक कोऑर्डिनेट फ्रेम ले रहे हैं एक्स वाई जेड। मान लीजिए इस कोऑर्डिनेट फ्रेम में एक्स वाई तल में एक कण है जो P बिंदु पर है, जिसका स्थिति सदिश इस फ्रेम के ओरिजिन से R के रूप में दिया जा रहा है। इस कण का द्रव्यमान m है। मान लीजिए ये कण v वेग से गति कर रहा है, इसका रेखीय संवेग P से दर्शाया जाएगा और इस चित्र के अनुसार ये कण एक्स वाई तल में है और ये रेखीय संवेग भी आप देखेंगे ये एक्स वाई तल पर ही है।
ये जो स्थिति सदिश है वो भी एक्स वाई तल पर ही है और ये चित्र अनुसार आर और पी के बीच का कोण फाई है। एक्चुअली कोणीय संवेग रेखीय संवेग का आघूर्ण ही है, घूर्णन अक्ष के परितः। तो इसका सूत्र हम लिखें तो L बराबर हो जाएगा रेखीय संवेग इंटू घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी। तो हम लिखेंगे L equal to P into O N. इस चित्र में हम देखें तो ओ एन ये इस रेखीय संवेग और घूर्णन अक्ष से, से लंबवत दूरी है। ये P कण इस एक्स वाई तल में घूर्णी गति कर रहा है। तो यहाँ से हम देखें तो L बराबर हो जाएगा P into O N. अब इस ओ एन का मान हमको ज्ञात करना है। इस समकोण त्रिभुज में देखें ओ एन पी में तो साइन फाई बराबर होगा लंब बटे कर्ण, लंब है ओ एन, कर्ण है ओ पी, तो साइन फाई बराबर होगा O N upon O P. अब यहाँ से हम देखें ओ से लेकर पी तक की दूरी आर सदिश के द्वारा दर्शाई जा रही है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं L बराबर P into R sine phi. इस सूत्र में P रेखीय संवेग है यानी कि एक सदिश राशि है, R स्थिति सदिश है वो भी एक सदिश राशि है, और इन दोनों सदिश के साथ यहाँ पर साइन फाई लिखा गया है, तो इन दोनों सदिशों के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट आएगा। तो हम L को सदिश रूप में लिखें तो L सदिश बराबर होगा R सदिश क्रॉस P सदिश। इन दोनों सदिशों के बीच में सदिश गुणन आएगा यानी कि क्रॉस प्रोडक्ट, और यही सदिश रूप है कोणीय संवेग का। इसको हम लोग और ब्रॉडली किस प्रकार लिख सकते हैं, हम जानते हैं रेखीय संवेग बराबर होता है m इंटू we, ये गुणनफल होता है द्रव्यमान इंटू वेग का, तो हम एम वी लिख दिए और इस प्रकार L बराबर हो जाएगा R cross M V. M द्रव्यमान है, एक अदिश राशि है, इसको आ, अलग कर देते हैं। तो यह क्रॉस प्रोडक्ट किस किस के बीच में होगा, दो सदिश के बीच में होगा यानी कि आर और वी के बीच में। तो हम लिखेंगे m into R cross V. तो ये जो कोणीय संवेग है इसकी दिशा इस आर और वी के तल के लंबवत होगी और इसकी दिशा बताने के लिए हम अपने राइट हैंड के रूल का इस्तेमाल करेंगे। राइट हैंड के रूल के अनुसार आप अपनी उंगलियों को आर से लेकर पी तक कर्ल करें तो जो अंगूठे की दिशा होगी वही कोणीय संवेग की दिशा होगी। अब हम कोणीय संवेग को उसके घटकों के रूप में लिखते हैं।
मान लीजिए L बराबर L X I plus L Y J plus L Z के है, जहाँ पे एल एक्स उसके एक्स घटक का मान है, एल वाई वाई घटक का मान है और एल जेड उसके जेड घटक का मान है। इसी प्रकार हम स्थिति सदिश आर को भी उसके घटकों के रूप में लिख सकते हैं। तो आर बराबर हो जाएगा X I plus Y J plus Z K. अब रेखीय संवेग, इसको भी हम घटकों के रूप में लिखते हैं। तो P बराबर होगा P X I plus P Y J plus P Z K. हम जानते हैं बच्चों, किसी भी सदिश को उसके घटकों के रूप में लिखा जा सकता है और जब एक बार हमने सूत्र ज्ञात कर लिया है, फिर मैं आपको उसके घटकों के रूप में भी बता रही हूँ। वो इसलिए क्योंकि जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं तो ये घटकों के रूप में दिए जाते हैं और आपको इसके आधार पर वैल्यूज़ ज्ञात करना पड़ता है। इसीलिए मैं यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट को भी फोकस कर रही हूँ ताकि आप क्रॉस प्रोडक्ट करने में दो सदिशों का गलती ना करें और साथ ही आप वैल्यूज़ को घटकों के रूप में भी ज्ञात कर सकें। तो कोणीय संवेग का सूत्र इस प्रकार हो जाएगा, L X I plus L Y J plus L Z K बराबर X I plus Y J plus Z K cross P X I plus P Y J plus P Z K. अब इसको हम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे आर और पी का। तो सबसे पहले हम दो लकीर खींचते हैं, यानी कि एक मैट्रिक्स बनाते हैं जिसमें आई, जे और के कंपोनेंट लिखेंगे। तो आई, जे और के लिखा। सबसे पहले आर के कंपोनेंट लिखेंगे एक्स, वाई, जेड। फिर हम लोग पी के कोफिशिएंट लिखेंगे P X, P Y, P Z. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और वही नियम लगाकर, तो इस बार आप भी मेरे साथ-साथ ये क्रॉस प्रोडक्ट कीजिए ताकि आपसे कोई भी मिस्टेक ना हो। मेरे साथ-साथ आप करते रहेंगे तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो सबसे पहले हमको आई के कोफिशिएंट ज्ञात करने हैं। तो हम क्या करते हैं, आई के नीचे यानी कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों ही लाइन को छुपा देते हैं। तो बचते हैं चार कंपोनेंट और उन्हीं का हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, बीच में माइनस चिन्ह भी लगाते हैं। तो बड़े सावधानी से आप भी मेरे साथ करिए। फिर उसके बाद जो मैंने ट्रिक बताया था उसकी सहायता से हम डायरेक्ट इसको लिखने का प्रयास करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करके वैल्यू निकालते हैं। तो आई का कंपोनेंट ज्ञात करना है, बचे कौन-कौन से चार कंपोनेंट, ये चार बच गए।
अब राइट से लेफ्ट की ओर ऊपर की ओर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा वाई पी जेड माइनस करके अब लेफ्ट से राइट की ओर करेंगे मल्टीप्लाई तो हो जाएगा जेड पी वाई प्लस अब जे के लिए कोफिशिएंट ज्ञात करेंगे। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रिवर्स ऑर्डर में होगा, आप भी मेरे साथ करिए। अब ये हो जाएगा Z P X minus X P Z plus K के लिए निकालेंगे, फिर के के वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को छुपाने के बाद हमको मिलेगा X P Y minus Y P X. आपको भी यही प्राप्त हुआ होगा। आप मुझे जो प्राप्त हुआ है उसके समीकरण के साथ कंपेयर कर सकते हैं। इस समीकरण के लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को कंपेयर करके आप x, y और z घटक निकाल सकते हैं। तो यहाँ से एल एक्स बराबर हो जाएगा y P Z minus Z P Y, L Y बराबर होगा Z P X minus X P Z और एल जेड बराबर होगा X P Y minus Y P X. अब इसको हम जो साइक्लिक ऑर्डर से बनाए थे उसके अनुसार निकालने की कोशिश करते हैं। हम एक साइकिल बना लेते हैं जिसमें x, y और z एक साइक्लिक रूप में लिख देते हैं। अब मान लीजिए हमको L का x घटक ज्ञात करना है, यानी कि Lx ज्ञात करना है। फॉर्मूले में L बराबर R cross P है, तो सबसे पहले हम R के घटक लेंगे, उसके बाद ही P के घटक लेंगे। तो L का यदि x घटक ज्ञात करना है, x के बाद साइकिल में हम देखें तो क्या आता है y और उसके बाद z। तो जब x घटक ज्ञात करना हो तो हम r और p के y और z घटक लेंगे। तो यहाँ से ये हो जाएगा y r के लिए लिखे और p के लिए z घटक लिखेंगे तो वो pz हो जाएगा, यानी कि आपको मिलेगा y pz। अब माइनस करके ऑर्डर रिवर्स कर दीजिए। अब हम p का y घटक लेंगे और r का z घटक लेंगे, तो ये हो जाएगा z p y। मतलब ऑर्डर को हमको रिवर्स करना है। एक बार r का हमने y घटक लिया और p का z घटक लिया, माइनस करके आप क्या लिखेंगे, आप r का z घटक लिखेंगे और p का y घटक लिखेंगे। अब वैसे ही L Y निकालते हैं, आप भी मेरे साथ निकालने की कोशिश कीजिए। साथ में हम लोग एल वाई का मान ज्ञात करते हैं। तो एल वाई बराबर होगा, y के बाद अब साइकिल में हम देखें तो क्या आता है, z और x।
तो सबसे पहले आर का हम z घटक लिखेंगे और P का x घटक, तो ये हो जाएगा z px, बस इसके ऑर्डर को रिवर्स करना है, माइनस अब r का हम लेंगे, अ, x घटक और P का z घटक, तो ये हो जाएगा z p x minus x p z. अब L का हम z घटक निकालते हैं, Z के बाद इस साइकिल में क्या आता है, X और Y, तो R का X घटक लेंगे, P का Y घटक लेंगे, फिर रिवर्स कर देंगे तो ये हो जाएगा X P Y minus Y P X. इस प्रकार हम कोणीय संवेग के X, Y और Z के अनुदिश तीनों घटकों को ज्ञात कर सकते हैं। अब हम कोणीय संवेग का ज्यामितीय अर्थ देखते हैं। मान लीजिए हमने एक कण लिया है जिसका द्रव्यमान m है और यह कण इस एक्स वाई तल में P बिंदु पर स्थित है और यह कण इस एक्स वाई तल में Z अक्ष के परितः घूर्णी गति कर सकता है, मतलब इसका घूर्णन अक्ष Z अक्ष ही है। इस P बिंदु पर इस कण का स्थिति सदिश हम R सदिश से दर्शा रहे हैं और मान लीजिए अल्प समय यानी डेल्टा टी के बाद ये कण P से Q बिंदु पर पहुंच जाता है, यानी कि इसमें विस्थापन डेल्टा आर का हो रहा है। अल्प समय पर हमने अल्प विस्थापन लिया है और इस समय यानी कि Q बिंदु का स्थिति सदिश हम दर्शाते हैं R प्लस डेल्टा आर से। अब ये कण P से Q बिंदु तक पहुंचा और ये इस प्रकार इस तल पे आगे बढ़ते हुए ये Z अक्ष के परितः घूर्णी गति कर रहा है। जब ये P से Q बिंदु तक पहुंचा तो हम देख सकते हैं कि इसका जो सदिश है उसने एक क्षेत्रफल कवर किया है। ये जो क्षेत्रफल है इसे हम डेल्टा ए से दर्शाते हैं और इस क्षेत्रफल को हम ज्ञात करें तो ये त्रिभुज ओ पी क्यू का क्षेत्रफल होगा। अब इस त्रिभुज ओ पी क्यू का क्षेत्रफल इस चतुर्भुज ओ पी क्यू आर का आधा होगा, क्योंकि हम जानते हैं एक चतुर्भुज को दो त्रिभुजों के रूप में बांटा जा सकता है और ये दोनों त्रिभुज एक दूसरे के बराबर ही होंगे, मतलब इनका क्षेत्रफल बराबर ही होगा क्योंकि ये इसे बीचों बीच बांट रहा है। इसलिए त्रिभुज ओ पी क्यू का क्षेत्रफल यदि हम निकालें तो इस चतुर्भुज के क्षेत्रफल को आधा करेंगे। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं हाफ इंटू चतुर्भुज पी क्यू आर ओ का क्षेत्रफल।
ये चतुर्भुज पी क्यू आर ओ का क्षेत्रफल निकालना हमारे लिए आसान है, क्योंकि चतुर्भुज का क्षेत्रफल लंबाई इंटू चौड़ाई होती है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चतुर्भुज की लंबाई आर सदिश से दर्शाई जा रही है और इसकी चौड़ाई डेल्टा आर से दर्शाई जा रही है। तो हम लिखेंगे half R into delta R. अब इस समीकरण के दोनों पक्षों को मैं अल्प समय डेल्टा टी से भाग दे दूं तो लेफ्ट हैंड साइड में बनेगा delta A upon delta T बराबर half R into delta R upon delta T. यहाँ पे आर और डेल्टा आर दो सदिश हैं और इनके बीच में क्रॉस प्रोडक्ट हमने इस्तेमाल किया है, दोनों को गुणा किया है, इसीलिए ये जो आंसर होगा, ये जो राशि इसमें प्राप्त होगी दो सदिशों के गुणनफल के बाद, वो एक सदिश राशि होगी जिसमें कि दिशा होगी। फिलहाल हम यहाँ पर इसका क्षेत्रफल ज्ञात कर रहे हैं, तो हम दिशा को, अ, हटाते हुए सिर्फ इसके मान पर फोकस करेंगे और इसलिए मैंने यहाँ पर मॉड ले लिया है ताकि हम केवल इसके परिमाण पर फोकस कर सकें। तो इस प्रकार delta A upon delta T बराबर हो जाएगा one upon two R cross delta R upon delta T. और स्थिति सदिश का समय के साथ साथ परिवर्तन वेग को दर्शाता है, इसलिए delta R upon delta T के जगह मैं v लिख सकती हूँ, जहाँ v इस कण का रेखीय वेग होगा। तो delta A upon delta T बराबर हाफ आर क्रॉस we होगा। हम जानते हैं रेखीय संवेग P बराबर होता है m इंटू we, यानी कि द्रव्यमान और वेग का गुणनफल। तो यहाँ से v बराबर लिख सकते हैं P upon m। तो इस प्रकार delta A upon delta T बराबर होगा one upon two R cross P upon M. यहाँ पर m अदिश राशि है, इसको मॉड से बाहर ले जाती हूँ, तो ये हो जाएगा delta A upon delta P equal to one upon two M R cross P. यहाँ आर स्थिति सदिश है और P रेखीय संवेग, ये दोनों भी सदिश राशि है, इनके बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है और हमको यहाँ पर केवल मान पर फोकस करना है, इसलिए मैंने यहाँ पर मॉड लिखा है। और यह राशि आर क्रॉस पी ये घूर्णन अक्ष के परितः रेखीय संवेग के आघूर्ण को दर्शाता है, यानी कि कोणीय आघूर्ण को दर्शाता है। इसलिए मैं delta A upon delta T बराबर लिखूंगी one upon two M into L, जहाँ एल कोणीय संवेग है। और इस समीकरण से हम एल बराबर लिख सकते हैं two M into delta A upon delta T.
अब ये delta A upon delta T क्या है? हमने देखा कि आर स्थिति सदिश के द्वारा अल्प समय डेल्टा टी में जो क्षेत्रफल कवर किया गया उसी को हमने डेल्टा ए लिखा था। तो ये अल्प समय में जो क्षेत्रफल कवर किया जाता है उसे हम क्षेत्रीय वेग के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार कोणीय संवेग बराबर टू इंटू द्रव्यमान इंटू क्षेत्रीय वेग होता है। और यही कोणीय संवेग का ज्यामितीय अर्थ है। रेखीय संवेग किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसके रेखीय वेग का गुणनफल होता है, जबकि कोणीय संवेग उस वस्तु के द्रव्यमान उसके क्षेत्रीय वेग के गुणनफल के दुगने के बराबर होता है। अब आइए हम कोणीय संवेग और बल आघूर्ण में संबंध स्थापित करते हैं। L बराबर होता है R cross P। यदि इस सूत्र का मैं दोनों पक्षों में समय के सापेक्ष अवकलन करूं, यानी कि d upon D T of L equal to d upon D T of R cross P होगा। यहाँ जो अवकलन है R cross P का, ये अवकलन के नियमों के आधार पर ही किया जाएगा। यहाँ पर इन दोनों सदिशों के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है, तो हम क्रॉस का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये सदिश राशि है और डॉट और क्रॉस में फर्क होता है। डॉट मतलब अदिश गुणन और क्रॉस मतलब सदिश गुणन। तो सूत्र तो हम अवकलन का ही लगाएंगे, लेकिन सदिशों के बीच में यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट ही लगेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा D L upon D T, और यहाँ सूत्र लगाने पर पहले हम लोग फर्स्ट फंक्शन का यानी कि पहली राशि का अवकलन करेंगे, तो होगा D R upon D T cross P plus D P upon D T cross R. और D R upon D T यानी कि समय के साथ साथ स्थिति में परिवर्तन, ये कहलाता है वेग, तो इसे हम लिखेंगे v। और rate of change of momentum ये कहलाता है फोर्स यानी कि बल, गति के दूसरे नियम के अनुसार। तो dp upon D T equal to लिखेंगे हम F। तो dl upon D T equal to होगा v cross P plus R cross F। अब संवेग बराबर होता है द्रव्यमान इंटू वेग, तो अगले स्टेप में हम लिखेंगे v into M V plus R cross F। अब m तो एक अदिश राशि है, v सदिश राशि है, तो एक क्रॉस प्रोडक्ट दोनों सदिशों के बीच में आएगा, तो हम लिखेंगे m v cross V plus R cross F।
अब ये v और v दोनों के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है, यानी एक ही राशि है या यूँ कहे एक ही सदिश है और उनके बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है, तो दोनों के बीच का कोण जीरो होगा। और हम जानते हैं ए क्रॉस बी बराबर होता है ए बी साइन थीटा, जहाँ थीटा ए और बी के बीच का कोण होता है। तो अगर दोनों ही एक ही राशि हो तो हम वहां पर लिखेंगे साइन जीरो और साइन जीरो का मान होता है जीरो, तो v cross v बराबर भी हो जाएगा जीरो। तो dl upon dt बराबर होगा m into zero plus r cross F। तो dl upon dt बराबर होगा r cross F और r cross F बराबर होता है टाउ, तो dl upon dt बराबर हो जाएगा टाउ। यानी कि बल आघूर्ण रेखीय संवेग में परिवर्तन की दर को दर्शाता है। इस सूत्र को हम देखें तो इस सूत्र का बेसिक कॉन्सेप्ट वही है जो हम रेखीय गति के लिए इस्तेमाल करते हैं। गति के दूसरे नियम के अनुसार जब किसी वस्तु पर बल आरोपित किया जाता है तो वो उसके संवेग में परिवर्तन कर देती है, और यूं कहें कि संवेग परिवर्तन की दर आरोपित बल के समानुपाती होती है। और वहां पर हम लिखते हैं F बराबर dp upon dt, जहां F बल है और P रेखीय संवेग। यहाँ पर हम बल के जगह बल आघूर्ण लिख रहे हैं, यानी कि टाउ से उसको रिप्लेस कर रहे हैं, क्योंकि यह घूर्णी गति है, तो हम रेखीय संवेग को कोणीय संवेग से रिप्लेस कर देंगे, इसलिए फॉर्मूला होता है टाउ बराबर dl upon dt। तो इस प्रकार जब हम घूर्णी गति के लिए कोई भी सूत्र ज्ञात कर रहे हैं तो बेसिक कॉन्सेप्ट वही होगा जो हमने रेखीय गति के लिए इस्तेमाल किया था, बस यहाँ पर चिन्ह चेंज होते जाएंगे। जहां आप रेखीय शब्द का इस्तेमाल करते हुए सूत्रों को लिखते हैं, वहां हम कोणीय शब्दों का इस्तेमाल करते हुए सूत्रों को दोबारा लिखेंगे, पर बेसिक कॉन्सेप्ट वही रहेगा। अब बच्चों हम किसी वस्तु में संतुलन की स्थिति देखते हैं। बच्चों गति के पहले नियम के अनुसार जो वस्तु जिस अवस्था में है वो उसी अवस्था में रहती है। जैसे कि विराम में है तो विराम में रहेगी, गतिशील है तो उसी दिशा में ही गतिशील रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। यानी कि यदि बल नहीं होगा तो वस्तु की अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होगा, यानी कि वस्तु उसी अवस्था में ही रहेगी। या फिर किसी वस्तु पर बहुत सारे बल कार्य कर रहे हों और वो इस प्रकार कर रहे हों कि उनका जो नेट बल है वो शून्य हो जाए, तो उस अवस्था में भी वस्तु की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होगा, यानी वस्तु जिस अवस्था में है उसी अवस्था में ही रहेगी।
इसको यदि हम सूत्र अनुसार देखें तो हम जानते हैं गति के दूसरे नियम से F बराबर होता है dp upon D T, यानी जो बल लगाया जाता है वस्तु में वो उस वस्तु के संवेग में परिवर्तन कर देता है। यदि बल का मान ही शून्य हो, या तो बल लगे ही ना, और यदि बहुत सारे बल कार्य कर रहे हो तो वो इस प्रकार कार्य करे कि उनका नेट बल यानी कि परिणाम शून्य हो, तो हम लिखेंगे F बराबर ज़ीरो और इस कंडीशन में dp upon D T बराबर भी ज़ीरो होगा। और किसी राशि का डिफरेंशिएशन ज़ीरो है यानी कि उसका अवकलन ज़ीरो है तो वो एक नियत राशि है। तो यहाँ से P बराबर नियत होगा, यानी कि बल की अनुपस्थिति में या फिर जहाँ नेट बल शून्य हो उस स्थिति में भी वस्तु के संवेग में कोई परिवर्तन नहीं होता, या यूँ कहे तो वस्तु का संवेग नियत रहता है और संवेग नियत है यानी कि उसका वेग भी नियत है। तो वस्तु यदि विराम में होगी तो विराम ही रहेगी और गतिशील होगी तो उसी वेग से उसी दिशा में ही गतिशील रहेगी। यदि इसको हम घूर्णी गति के लिए देखें तो घूर्णी गति के लिए हम लिखेंगे टाउ बराबर D L upon D T, यानी कि बल आघूर्ण कोणीय संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है। तो यहाँ से यदि हम बल आघूर्ण का मान शून्य लेते हैं, यानी कि वस्तु पर कोई बल आघूर्ण कार्य ही नहीं कर रहा, या फिर बहुत सारे बल इस प्रकार कार्य कर रहे हों कि वस्तु में घूर्णी गति नहीं उत्पन्न कर पा रहे हों, तो उस कंडीशन में D L upon D T का मान भी शून्य होगा, यानी कि इस वस्तु का कोणीय संवेग नियत रहेगा। और कोणीय संवेग नियत है, इसका मतलब इस वस्तु का कोणीय वेग भी नियत होगा और यही संतुलन की स्थिति कहलाएगी। और यूँ कह सकते हैं हम कि संतुलन की स्थिति में जहाँ पर वस्तु पर कोई भी बल आघूर्ण कार्य ना करे या फिर इस प्रकार बल कार्य करे कि बल आघूर्ण का मान शून्य हो, उस कंडीशन में वस्तु का कोणीय संवेग नियत रहता है।